Bright Future School of Studies.
Hello kids, today I will teach you chapter first of English. Okay, आज मैं आपको इंग्लिश का फर्स्ट चैप्टर पढ़ाऊंगी। क्या नेम है हमारे चैप्टर का? सोचो सोचो, क्या नेम है हमारे चैप्टर का? The little duckling. Okay, अब चैप्टर का नेम हमारा है the little duckling. तो what is the means of this? क्या मतलब होता है इसका? फाइंड करो चलो जल्दी से। What is the means of little? Little it means क्या होता है? छोटा सा। एंड डक it means बतख, है ना? क्या होता है डक मीन्स? बतख। और डकलिंग it means क्या? बतख का baby. Okay, little it means छोटा सा और डकलिंग it means बतख का बच्चा। ओके, तो एक छोटा सा बतख का बच्चा। हमारा जो चैप्टर है वो चैप्टर में हमारी जो स्टोरी है, स्टोरी में एक छोटा सा डक का बेबी है। अब वो क्या-क्या चाहता है, वह कैसा बनना चाहता है, उसे किस चीज़ की नीड है, उसे क्या फील होता है, वह सब चीज़ों के बारे में सोचता है। ठीक है, अब जब हम चैप्टर पढ़ेंगे, जब हम स्टोरी सुनेंगे तो हम उसको एंजॉय करेंगे। करोगे ना enjoy? So are you ready for this? Story सुनना पसंद है ना आपको? पसंद है? Okay, let's start. The little duckling. Okay, chapter का नाम तो हमको पता ही है। अब स्टोरी में क्या है, दिख रही है आपको डकलिंग? कहाँ है डकलिंग? ग्राउंड में दिख रही है ना? ठीक है, पिक्चर में दिख रहा है हमें डकलिंग। जो ग्राउंड में नीचे जो है वो कौन है? डक का बेबी है, जिसे हम क्या कहते हैं? डकलिंग कहते हैं। ओके, अब स्टोरी शुरू करते हैं। जो डकलिंग है वो कौन है? डक का बेबी है। और एक दिन डक जो है, वो जो बेबी है, वो स्विमिंग के लिए जाती है। तो रास्ते पर उसे कौन दिखता है? एक स्पैरो दिखती है। देखो जरा, दिख रही है क्या आपको स्पैरो? कहाँ बैठी है वो? ट्री पर बैठी है। क्या मीन्स होता है स्पैरो? मीन्स क्या होता है? चिड़िया। It means duck ने ट्री पर बैठी हुई चिड़िया को देखा और उसे देखकर वो क्या सोचती है कि काश मैं भी वहाँ ऊपर बैठ सकती, है ना। ऐसा उस चिड़िया से वो बोलती है, उस स्पैरो से बोलती है। अब स्पैरो से क्या रिप्लाई देती है? स्पैरो से पूछती है कि क्या तुम्हारे पास मेरे जैसे स्ट्रॉन्ग फिट हैं? तो डकी जो है, जो डकलिंग है, वो अपने फिट को देखती है और सोचती है कि नहीं, मेरे पास तो इस तरह से फिट है ही नहीं, क्योंकि जो स्पैरो होती है उसके पास स्ट्रॉन्ग फिट होते हैं जिससे कि वह इजीली ब्रांच को कैच कर सकती है, पकड़ सकती है।
अब डक जब अपने फीट देखती है तो सैड हो जाती है और कहती है, नहीं, मैं तो ट्री पर नहीं बैठ सकती। अब वो सैड होकर वहाँ से चली जाती है। अब थर्ड पिक्चर में क्या होता है? अब वो वहाँ से जब चली जाती है तो आगे जाकर उसे फील्ड में कौन दिखता है? एक रैबिट दिखता है। दिख रहा है ना हमको पिक्चर में? अब बताओ जल्दी से रैबिट क्या करता है? Rabbit hop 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 करता है ना। It means क्या करता है? जंप करता है, है ना। अब जब वो रैबिट को जंप करते हुए देखती है तो फिर वो यही सोचती है कि क्या मैं रैबिट की तरह जंप कर सकती हूँ। फिर क्या होता है? अब वो जब उसको देखकर ऐसा सोचती है तो रैबिट उससे वही कहता है। क्या कहता है कि क्या तुम्हारे पास मेरे जैसे लॉन्ग फीट हैं? क्योंकि मैं तो अपने लॉन्ग फीट की हेल्प से जंप करता हूँ, है ना। आपने रैबिट के फीट देखे होंगे ना, उसके पास कितने लॉन्ग लॉन्ग फीट होते हैं। अब डक के फीट तो छोटे छोटे होते हैं। डक फिर सैड हो जाती है, डाउन देखती है अपने पैरों को और सोचती है नहीं, मेरे पास तो लॉन्ग फीट है ही नहीं, मेरे जो फीट है वो तो बहुत छोटे छोटे हैं, तो मैं तो हॉप कर ही नहीं सकती हूँ तुम्हारे जैसा। ऐसा वो रैबिट को आंसर देती है, सैड हो जाती है, वहाँ से फिर चली जाती है। अब थर्ड पिक्चर में क्या होता है देखो, जब डकी वहाँ से जाती है तो आगे जाकर वो कहाँ पहुँचती है? एक फार्म पर पहुँचती है। अब वहाँ पर उसे कौन दिखता है? कौन दिख रहा है पिक्चर में हमें? उसे एक हैन दिखती है। अब हैन क्या करती है बताओ हमें जल्दी से। हैन के जो फीट होते हैं वो कैसे होते हैं? नुकीले होते हैं। उसकी हेल्प से शार्प फीट होते हैं ना उसके, उसकी हेल्प से वो क्या कर लेती है? स्क्रैच कर लेती है, कुतर लेती है किसी भी चीज़ को, ग्राउंड को स्क्रैच कर लेती है और वहाँ से जो छोटे छोटे इंसेक्ट होते हैं उनको ढूंढ के ईट करती है, पता है ना हमें। तो वो उसको देखकर क्या सोचती है कि क्या मैं तुम्हारी तरह स्क्रैच कर सकती हूँ? उसको देखकर ऐसा बोलती है, लेकिन हैन उससे वही पूछती है कि क्या तुम्हारे पास मेरे जैसे शार्प क्लाउज हैं? क्योंकि उसके जो पंजे होते हैं वो कैसे होते हैं? शार्प होते हैं, नुकीले होते हैं। तो वह उससे पूछती है, लेकिन फिर क्या होता है? डक फिर से अपने पैरों को देखती है और सोचती है नहीं, मैं तो ऐसा कर ही नहीं सकती क्योंकि मेरे पास शार्प क्लाउज है ही नहीं। वह बहुत सैड हो जाती है। फिर वह वहाँ से चली जाती है। अब आगे जब जाती है तो डकलिंग की जो मम्मा डक होती है वह पौंड में स्विमिंग करती रहती है, तालाब में स्विमिंग करती रहती है। तो वह उसकी मम्मा से बोलती है, मम्मा क्या मैं स्विम कर सकती हूँ आपके जैसा? तो उसकी मम्मा बोलती है क्वक क्वक। क्वक क्वक जो होता है वो डक का साउंड होता है। डक हमेशा ऐसे ही बोलती है। तो वह उसको बोलती है कि आओ और कोशिश करो, है ना।
अब वो जब उसकी मम्मा उसको ऐसा बोलती है तो वो थोड़ा हैप्पी हो जाती है और धीरे से पानी में जाती है और स्विम करना शुरू करती है। जब वह ट्राई करती है तो वह इजीली स्विम कर लेती है और बड़ी हैप्पी हो जाती है। हैप्पी होके बोलती है क्वक क्वक, है ना, बड़ा मज़ा आ रहा है, मेरे फीट तो बहुत अच्छे हैं, ये तो मैं तो इनकी हेल्प से स्विम कर सकती हूँ। बड़ा खुश हो जाती है और क्या कहती है, a sparrow can not swim but I can. एक स्पैरो जो है वह स्विम नहीं कर सकती है पर मैं कर सकती हूँ। A rabbit can not swim but I can. एक रैबिट भी स्विम नहीं कर सकता पर मैं कर सकती हूँ। A hen can not swim but I can. एक हेन भी स्विम नहीं कर सकती पर मैं कर सकती हूँ। I like my feet quack quack. वो बड़ी खुश हो जाती है और ज़ोर से चिल्लाते हुए कहती है कि मुझे मेरे जो फीट है वह बहुत पसंद है और बड़ी हैप्पी होके इंजॉय करती है। स्टोरी अच्छी लगी है आपको? It means हमारे पास जो है हमें उन चीज़ों से भी खुश रहना चाहिए। कभी भी किसी और की चीज़ को, किसी और चीज़ को देखकर हमें सैड नहीं होना चाहिए। ओके, अब स्टोरी आपको अच्छे से समझ में आ गई है। स्टोरी में कौन-कौन है? हेन, स्पैरो, रैबिट, है ना, और सबके जो फीट होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, है ना। सबकी क्वालिटीज़ भी डिफरेंट होती है, जैसे उनके पास फीट है उसके अकॉर्डिंग ही वो अपना वर्क करते हैं। अब आपको स्टोरी समझ में आ गई है। अब स्टोरी में से हम कुछ टफ वर्ड फाइंड करके आपको उनका मीनिंग बता देते हैं। ओके, डकलिंग it means आपको मैंने बताया था बतख का बच्चा। फीट it means पैर। हॉप it means कूदना। रैबिट क्या करता है? हॉप करता है। फार्म it means खेत। स्क्रैच it means खरोचना, कुरेदना। ओके, जो है ना उसके जो क्लॉज होते हैं, उसके जो पंजे होते हैं वो कैसे होते हैं? शार्प होते हैं, उससे वह इजीली स्क्रैच कर लेता है। क्लॉज it means पंजे। और क्वक it means, सोचो क्या बताया था आपको, क्वक it means क्या होता है? बतख की बोली ना, बतख ऐसे ही बोलती है ना, quack quack. Okay, are you enjoying? मज़ा आ रहा है ना? चलो अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम आपको क्वेश्चन आंसर बताते हैं। ओके, स्टोरी अच्छे से समझ में आ गई तो अब आप इजीली अपने क्वेश्चन का आंसर भी दे पाओगे। So our first question is, क्या है हमारा पहला question? Where was ducky going? Where it means क्या होता है? कहाँ। गोइंग it means जा रही थी। और कौन? डकी। डकी कहाँ जा रही थी बताओ जरा। सोचो स्टोरी में क्या पढ़ा था हमने, डकी कहाँ जा रही थी? डकी स्विमिंग के लिए जा रही थी ना, वही हमारा आंसर है। Ducky was going for a swim. Next, What was the rabbit doing? Rabbit क्या कर रहा था? क्या करता है रैबिट? सोचो जरा, क्या करता है रैबिट? उसके लॉन्ग लॉन्ग फीट की हेल्प से क्या कर सकता है वो? वो जंप करता है ना, और जंप को क्या कहते हैं? हॉप। ओके, सो आंसर हमारा है the rabbit was hopping in the field. Rabbit जो है वो फील्ड में हॉपिंग कर रहा था, कूद रहा था। Next question, where was the hen? Hen कहाँ थी? सोचो स्टोरी में हेन कहाँ थी? हेन जो है वो फार्म पर थी ना, तो आंसर हमारा है the hen was in the farm. Next, what was mama duck doing? Mama duck क्या कर रही थी? क्या कर रही थी mama duck? Swimming in the pond. Pond में स्विमिंग कर रही थी, वही हमारा आंसर है। Mama duck was swimming in the pond. Okay, last question हमारा क्या है? Name three animals. Three animals के नाम कौन कौन से? Ducky met on the way to the pond, है ना। जब डकी पॉन्ड पर जा रही थी तो रास्ते में उसको जो थ्री एनिमल्स मिले उनके नेम बताना है। कौन कौन से थ्री एनिमल्स मिले थे उसे? सोचो जरा। फर्स्ट स्पैरो, सेकंड रैबिट और third hen. Okay, so complete. अब आपको क्या करना है? आपको अपनी इंग्लिश फेयर कॉपी में चैप्टर फर्स्ट मेंशन करना है, पहले वो वर्ड मीनिंग राइट करना है, उसके बाद ये सारे क्वेश्चन आंसर राइट करना है। ओके, आफ्टर that इनको लर्न भी करना है और राइट करने के बाद मुझे इसका पिक सेंड जरूर करना। Okay, thank you.